व्हाट्सअप है भैया, क्या हालचाल आप सभी लोगों का। मैं हूं तालिब और आप सभी लोग देख रहे हैं आपका अपना tech insane. आजकल हमें मोबाइल फ़ोन के स्क्रीन के साथ साथ कैमरा को भी प्रोटेक्शन देना पड़ता है। जैसा कि आप सभी लोगों ने देखा ये Realme 11 Pro, Realme 11 Pro Plus और साथ ही में नार्जो सीरीज़ में narzo 16, narzo 60 pro और हम वन प्लस और मोटोरोला की भी बात करें तो इनकी कैमराज को जब भी आप देखेंगे तो ज़्यादातर खतरा होता है कि इन पर स्क्रैचेस लग सकते हैं। जब भी हम अपने फ़ोन को अपने पॉकेट में रखते हैं, कोई दूसरी चीज़ें उसको होती है तो हमारे कैमरा को डैमेज कर सकते हैं और साथ ही में स्क्रैच ऐसे आएंगे जिससे हमारी फ़ोटो पिक्चर क्वालिटी पे इफ़ेक्ट हो सकता है। लेकिन इसी के साथ कई मार्केट में प्रोटेक्शन हमें मिलती है जो कि ग्लास जैसा होता है, लेकिन ये इसकी प्राइस बहुत ही ज़्यादा होती है, जैसे कि दो सौ ढाई सौ रुपये जितना ये हमसे चार्ज कर लेते हैं उस सिंगल पीस ग्लास की, जो कि कुछ ज़्यादा ही छोटा होता है। उसी के साथ एक सवाल ये भी बनता है कि जब हम ये प्रोटेक्शन अपने कैमरा पे लगाते हैं तो हमारी वीडियो और फ़ोटो क्वालिटी पे इफ़ेक्ट होता है या नहीं होता है। तो इसी बारे में आज की हमारी वीडियो और साथ ही में हम हमारे Realme 11 Pro Plus पे एक कैमरा प्रोटेक्शन लगाने वाले और आपको बताने वाले कि पिक्चर क्वालिटी प्रोटेक्शन लगाने के पहले कैसी थी और प्रोटेक्शन लगाने के बाद क्या इफ़ेक्ट होता है। और इसी के साथ हम हमारे फ़ोन पे lamination, जो कि सादा lamination होता है, वो करके भी आपको बताने वाले कि उससे कैमरा पे इफेक्ट होता है या नहीं होता है। क्योंकि अगर आप डेढ़ सौ रुपये या दो सौ रुपये नहीं खर्चा करना चाहते हो, आपको लगता है कि ये इतना ज़्यादा यूज़ लेते, तो इसी के साथ हम ये भी बताने वाले कि सादा lamination करने के बाद आपकी पिक्चर क्वालिटी अच्छी रहती है या नहीं रहती है।
So dude, Realme 11 Pro Plus के लिए camera protector जो मैंने बाय किया है वो अमेज़ोन से किया है। इसकी बाइंग लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर दूंगा। इसकी प्राइस की बात करें तो टू हंड्रेड रुपीज़ के लगभग ये इसकी प्राइस है। और अगर आप देखोगे तो इसकी प्राइस फ्लक्चुएट होती रहती है, कम ज़्यादा होती रहती है, तो आप एक बारी ज़रूर देखना। साथ ही में इस पैक में मुझे फोर ग्लासेस देखने को मिलते हैं, जो कि अगर एक ग्लास मेरा कभी किसी वजह से डैमेज हो जाता है तो मेरे पास थ्री ग्लासेस और रहेंगे आगे चेंज करने के लिए। इसके साथ जो है वाइट पेपर मिलता है जो कि एक ड्राई पेपर होता है, और साथ ही में एक पेपर होता है जो कि थोड़ा लिक्विड वाला होता है, जिससे हमें कैमरा को अच्छे से साफ़ करना है। उसी के साथ हम अपने protector को इस पर अप्लाई करेंगे। और इस protector को अप्लाई करवाने के लिए, इस protector को अपने कैमरा पे लगाने के लिए आपको किसी एक्सपर्ट की ज़रूरत नहीं है। इसे बहुत इजीली आप अपने कैमरा पे protector को लगा सकते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको इन वाइट पेपर से अपने कैमरा को अच्छे से पहले जो है क्लीन कर लेना ताकि कोई डस्ट पार्टिकल वगैरह ना रह जाए। उसके बाद ड्राई पेपर से आपको अच्छे से इसे क्लीन करना है। फिर आप देखोगे कि इस protector पे जो एक लेयर है आपको उसको निकालना है, जिसके बाद ये protector का ग्लू एक्टिव हो जाएगा। और अब आपको जो है इसे कैमरा पे फ्लैश के पास ले जाना है और सही पोजीशन में ले जाके इसको आपको बस रख देना है। उसके बाद आपको हल्के हाथों से जो है फिंगर से आपको इसको प्रेस करना है, जिसके बाद ये protector सही तरीके से अप्लाई हो जाएगा। आपको ध्यान रखना है कि अगर आपको कहीं बबल्स या एयर दिखती है तो उसको थोड़ा हार्डली प्रेस करें, जिसके बाद वो protector सही तरीके से अप्लाई हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने protector को अप्लाई कर लिया है, अपने protector को, camera protector को अपने कैमरा पे लगा दिया है।
सो ड्यूड, आप आपकी स्क्रीन पर देख सकते हो, यहाँ पर मैंने तीनों वीडियोस आपके सामने रखी है। सबसे पहली वीडियो है जिस पे मैंने अपने कैमरा पे lamination किया है, तो आप क्वालिटी का अंदाज़ा लगा सकते हो। साथ ही में उसी के साथ एक वीडियो जिसमें मैंने अपने कैमरा पे कुछ भी नहीं लगाया है, और उसके बाद आप देख सकते हो कि एक तीसरी वीडियो है जिसमें मैंने अपने कैमरा पे स्क्रीन गार्ड जो protector अभी हमने फ़िलहाल लगाया था उससे शूट की गई है। तो आप तीनों वीडियो को देखिए और पता लगाइए कि क्या क्वालिटी कम होती है या फिर क्वालिटी में इतना कुछ ज़्यादा इफेक्ट नहीं होता है। अब इसी के साथ मैं आपको पिक्चर्स बताता हूँ जो कि मैंने lamination करने के बाद फ्लैश के साथ और साथ ही में बिना फ्लैश के लिए है, तो जिससे आपको एक अंदाज़ा होगा कि पिक्चर क्वालिटी में कितना इफेक्ट होता है और फ्लैश जब हम यूज़ करते हुए तो उसका क्या इफेक्ट होता है। इसी के साथ दूसरी तरफ देखें तो यहाँ पर बिना प्रोटेक्शन के मैंने कैमरा को यूज़ किया, बिना किसी ग्लास के या lamination के कैमरा यूज़ किया है, जिसकी पिक्चर क्वालिटी आप देख सकते हैं फ्लैश के साथ किस तरह से और बिना फ्लैश के साथ किस तरह से। अब यहाँ पर बारी आती है कि हमने अब स्क्रीन गार्ड लगा लिया है, स्क्रीन protector लगा लिया है, तो अब उसकी पिक्चर क्वालिटी की बात करें तो ये आपके सामने है। एक पिक्चर है जिसमें मैंने फ्लैश ऑफ किया था और दूसरी फ़ोटो है जिसमें मैंने फ्लैश को ऑन किया था। लेकिन अगर आप देखें तो फ्लैश ऑन जो फोटो है उसमें आपको बहुत ही ज़्यादा ब्राइट दिखेगा। ये इस वजह से हुआ because के हमारे कैमरा पे जो प्रोटेक्शन ग्लास लगा है और जैसे ही हमारा फ्लैश ऑन होता है तो लाइट अचानक से रिफ्लेक्ट होती है उस ग्लास के आसपास और लेंस पे इसका इफेक्ट होता है। तो अगर आप जो है ग्लास को यूज़ करते हो तो इसके बहुत हंड्रेड परसेंट ज़्यादा चांसेस है कि जब भी आप फ्लैश को यूज़ करोगे तो आपकी पिक्चर क्वालिटी के साथ साथ ब्राइटनेस और साथ ही में फ़ोटो जो है बहुत ही अजीब तरीके से आएंगी। तो मैं ये पूरा फैसला आप पे छोड़ता हूँ कि आपको क्या लगता है कि कैमरा प्रोटेक्शन यूज़ करने से फ़ोटो क्वालिटी, वीडियोस क्वालिटी कम होती है या फिर अगर हम नॉर्मली कोई lamination करते तो उससे भी इफेक्ट होता है या फिर नहीं होता है।
तो ड्यूड, इस वीडियो में मैंने आप सभी लोगों को बताया है कि सादा नॉर्मल lamination करने के बाद हमारे फ़ोन की camera quality क्या होती है, वीडियो क्वालिटी क्या होती है, और ठीक इसी तरीके से अगर हम कोई अच्छा सा ग्लास प्रोटेक्शन यूज़ करते हैं कैमरा के लिए तो उसके बाद पिक्चर क्वालिटी, वीडियो क्वालिटी क्या होने वाली है। I hope so आप सभी लोगों को ये वीडियो पसंद आई होंगी। और साथ ही में मैं आप सभी लोगों से कहना चाहूँगा कि अगर कोई सजेशन या सुझाव है तो कमेंट ज़रूर करें और बताएं कि आपको किस बारे में कोई प्रॉब्लम है या आप मुझे कोई सजेशन देना चाहते हैं। तो बस एंड में यही कहूँगा, thank you so much for watching.